हेलो फ्रेंड्स, अगर आपके चैनल पे रीच नहीं मिल रही है, यूट्यूब इम्प्रेशन नहीं भेज रहा है, Views नहीं आ रहे हैं, सब्सक्राइबर नहीं बढ़ रहे हैं, वॉच टाइम घट रहा है, या फिर आपके चैनल की ग्रोथ नहीं हो रही है, तो सारी की सारी जो प्रॉब्लम है उसका सोल्यूशन इस वीडियो में मैं आपको देने वाली हूँ। सिर्फ एक ही चीज़ पे आपको फोकस करना है। अगर इस वीडियो को आप पूरा देख लेते हैं और इस टिप को फॉलो करते हैं जो मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, तो आपके चैनल की ग्रोथ भी होगी, वॉच टाइम भी बढ़ेगा, यहाँ तक कि Views अगर नहीं आ रहे हैं तो वो भी धीरे धीरे बढ़ने लग जाएगा और आपके सब्सक्राइबर भी बढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं, पर उससे पहले हेलो फ्रेंड्स, मैं सुप्रिया सिंह आप सभी का स्वागत करती हूँ A2Z Content में। अगर ये वीडियो आपको पूरी देखने के बाद अच्छी लगे तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। चलिए अब हम वीडियो को शुरू करते हैं। फ्रेंड्स, हमारी जो प्रॉब्लम शुरू होती है वो सिर्फ एक ही जगह से शुरू होती है। तो सारा का सारा जो खेल है वो है टॉपिक। वीडियो के टॉपिक का सही चुनाव अगर हम नहीं करते हैं, हम सही टॉपिक पर वीडियो नहीं बनाते हैं, तो ये पूरा का पूरा जो प्रॉब्लम मैंने आपको बताया है आपको फेस करना पड़ता है। तो आज की वीडियो में मैं आपको लाइव दिखाने वाली हूँ कि आप कैसे सही टॉपिक चुन सकते हैं, किस टॉपिक पर आपको वीडियो बनाना चाहिए कि आपको Views भी आए और आपके चैनल की ग्रोथ भी हो। क्या होता है कि जब हम YouTube पे नए नए होते हैं तो हम किसी भी टॉपिक पे, हमारे माइंड में जो भी टॉपिक आता है उस पर हम सोच समझ के अपने हिसाब से वीडियो बना देते हैं। ऐसा मैं भी करती थी जब मैं YouTube पे नई नई थी, लेकिन ये बिल्कुल गलत प्रोसेस है। टॉपिक आपको YouTube पे वही अपलोड करना है, उसी टॉपिक पर वीडियो बनाना है जिस टॉपिक को आपकी ऑडियंस देखना चाहती है, जो टॉपिक YouTube पे सबसे ज़्यादा सर्च किया जा रहा है। अगर आप सर्चेबल टॉपिक पर या फिर ऑडियंस के द्वारा देखा जाने वाला उनका इंटरेस्ट का टॉपिक चुन करके वीडियो नहीं बनाएंगे, अपनी मर्जी से कोई भी टॉपिक सोच समझ के आप वीडियो बना देंगे, तो आपके चैनल की ग्रोथ भी नहीं हो पाएगी ठीक से, Views भी नहीं आएंगे। और Views एक बार डाउन हो गया तो watch time down, subscriber down, impression down, channel की ग्रोथ बिल्कुल डाउन। ये प्रॉब्लम हमें फेस करनी पड़ती है। तो चलिए मैं आपको लाइव दिखाती हूँ यहाँ पे सबसे पहले, ताकि आपको पहले तसल्ली हो जाए कि जो चीज़ मैं आपको बताने जा रही हूँ वो सच में वर्किंग है भी या फिर नहीं है, या फिर मैं ऐसे ही हवे में बातें कर रही हूँ। यहाँ पे आपको लाइव प्रूफ देने के लिए हम चलते हैं सबसे पहले हमारे वाईटी स्टूडियो में। अगर मैं आपको यहाँ पे 28 दिन का, मतलब एक महीने का अपना डेटा शो करूँ तो आप खुद देखिए, how to shoot cooking video, how to shoot cooking video, उसके नीचे भी कुकिंग वीडियो, उसके नीचे भी how to shoot cooking video. यहाँ पे लॉन्ग वीडियो भी आप देख सकते हैं, how to shoot cooking video, short video भी घुमा फिराकर मेरे चैनल पे जो सबसे ज़्यादा व्यूज़ आ रही है वीडियो में वो टॉपिक है how to shoot cooking video. इस टॉपिक पर अगर मैं वीडियो बना देती हूँ तो उस पर बहुत ही अच्छे खासे व्यूज़ मुझे देखने के लिए मिलते हैं। तो ये हो गया हमारा 28 दिन का डेटा और अब मैं आपको यहाँ पे दो दिन का डेटा भी दिखाती हूँ जो कि 48 आवर्स का डेटा, दो दिन का डेटा। ये भी अगर मैं आपको दिखाऊं तो आप यहाँ पे देखिए how to shoot cooking video, how to shoot cooking video. एकाध बीच में ऐसी वीडियो आ गई है जो कुछ और है, नहीं तो ज़्यादा करके मेरी वही वीडियो है। वीडियो यहाँ पे लॉन्ग वीडियो देख सकते हैं और यहाँ पे शॉर्ट वीडियो भी वही है जिसपे ग्यारह हज़ार, साढ़े ग्यारह हज़ार, नौ हज़ार के करीब दो दिन में व्यूज़ आ रहे हैं। ये वीडियो है। शॉर्ट्स में भी मैं आपको यहाँ पे दिखा देती हूँ और चलिए मोस्ट व्यूड कर देती हूँ। सबसे पहले 1.7 मिलियन व्यूज़ जो आए हैं वो है बिहाइंड the scene है how to shoot cooking video. Next जिसमें 1 मिलियन वापस होने वाले हैं, आप देख सकते हैं यहाँ पे 10 महीने में, ये भी how to shoot cooking video है। ये टॉपिक मुझे कैसे पता चला, कहाँ से पता चला कि इस टॉपिक पर अगर मैं वीडियो बनाऊंगी तो मेरे चैनल की ग्रोथ हो जाएगी, मैं आपको यही चीज़ इस वीडियो में बताने वाली हूँ। तो यहाँ पे आपको जाना है सबसे पहले एनालिटिक्स में। देखिए मैंने नीचे क्लिक कर लिया है। इसके ऊपर वैसे मैंने पहले भी वीडियो बनाया है, लेकिन अब ये जो टैब है, ऑप्शन है, उसका नाम बदल दिया गया है। तो अगर आप मेरी पुरानी वीडियो देखेंगे तो आपको पहले रिसर्च दिखाई देता था, लेकिन अब यहाँ पे बदल करके इंस्पिरेशन कर दिया गया है। पुरानी वीडियो देखेंगे तो शायद आप नए नए होंगे यूट्यूब पे तो कंफ्यूज हो जाएंगे। तो इंस्पिरेशन के ऊपर चलिए मैंने क्लिक कर दिया। अब ये कुकिंग चैनल है। कुकिंग चैनल का आइडिया मैं आपको इसलिए दे रही हूँ क्योंकि 80% मेरी जो ऑडियंस है जो इस चैनल को देखती है उनका कुकिंग चैनल ही है, इसलिए मैं बीच-बीच में इस चैनल को उठाती हूँ और इसका एग्जाम्पल देते रहती हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं क्या टॉपिक है, टॉप सर्चेस क्या लिखा गया है यहाँ पे, how to use electric rice cooker, next how to cook rice in electric stove, next food in electric cooker. यहाँ पे यूट्यूब भी यही बता रहा है मेरे चैनल के लिए कि टॉप सर्चेबल टॉपिक्स मेरे चैनल के लिए यही है। आप अगर अपने वाईटी स्टूडियो में चेक करेंगे तो अलग होगा। और अगर आपका शॉर्ट्स का चैनल है तो यहाँ पे देखिए शॉर्ट्स के लिए भी यहाँ पे बहुत सारे टॉपिक शो हो रहे हैं। तो अब बस इतना ही नहीं है, ये तीन ही टॉपिक नहीं है। यहाँ पे टॉप सर्चेस के सामने एक एरो बना है, एरो के ऊपर चलिए हम कर लेते हैं क्लिक। अब यहाँ पे देखिए आपको कितने सारे ऑप्शंस दिखाई दे रहे हैं और ये ऑप्शंस जो आपको टॉपिक सजेस्ट कर रहा है यूट्यूब की आप इसके ऊपर वीडियो बनाइए, ये टॉपिक आपकी ऑडियंस देखना चाहती है, इस पे सबसे ज़्यादा सर्च किया जा रहा है, ऑडियंस इस पे इंटरेस्टेड है। आपको जो टॉपिक ऐसा लग रहा है कि आप इस पे वीडियो बना सकते हैं तो ये देखिए इस तरीके से हार्ट के ऊपर क्लिक करके फिर आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं और उस टॉपिक पर आप वीडियो बना सकते हैं। तो ये तो हो गया लॉन्ग वीडियो का। मैं आपको शॉर्ट वीडियो का भी दिखा देती हूँ। शॉर्ट वीडियो के ऊपर देखिए क्लिक करेंगे तो यहाँ पे शॉर्ट वीडियो के लिए भी कितनी सारी रेसिपीज टॉपिक्स यहाँ पे यूट्यूब सजेस्ट कर रहा है। हमें तो पता ही नहीं होता है कि किस टॉपिक पर वीडियो बनाएं और किसी पर भी वीडियो बना देंगे तो उस पर Views नहीं आते हैं। लेकिन यूट्यूब के पास तो पूरा का पूरा डेटा होता है, यूट्यूब को पता है कि कौन सा टॉपिक सबसे ज़्यादा सर्च किया जा रहा है, ऑडियंस किस टॉपिक को सबसे ज़्यादा देख रही है, तो उस हिसाब से यूट्यूब आपको यहाँ पे टॉपिक बताता है और आप उन्हीं टॉपिक्स पर वीडियो बनाइए। अपनी मर्ज़ी से बिल्कुल भी मत बनाइए अगर आपका नया नया चैनल है तो। पुराना चैनल अगर हो गया है, उस पर अच्छे खासे सब्सक्राइबर हो गए हैं, तो क्रिएटर अगर किसी भी टॉपिक पर वीडियो बना दे तो फिर भी उस पर Views आ जाएंगे क्योंकि एक सब्सक्राइबर बेस बन चुका है। लेकिन अगर हमारा चैनल नया है और हम किसी भी टॉपिक पर वीडियो बना दें जो कि सर्चेबल भी नहीं है, ऑडियंस के इंटरेस्ट का भी नहीं है, हमने अपनी मर्ज़ी से वीडियो बना के अपलोड कर दिया है, तो भाई उस पर Views नहीं आ पाते हैं। तो आपको ये चीज़ बिल्कुल ध्यान रखनी है। अब चलिए मैं अपना इस चैनल का आपको A2Z Content channel का भी आइडिया दे देती हूँ कि यहाँ पे भी टॉपिक शो होते हैं और अलग-अलग टॉपिक शो होते हैं। आ गई हूँ एनालिटिक्स में, इंस्पिरेशन में जाने के बाद टॉप सर्चेस हैं और यहाँ पे देखिए शॉर्ट वीडियो मेकर एक टॉपिक है, दूसरा है how to create YouTube thumbnail in mobile है, उसके बाद फिर यहाँ पे शॉर्ट्स का दिखाई देता है। यहाँ पे एरो जो बना हुआ है, एरो के ऊपर मैं कर लेती हूँ क्लिक। तो अब आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इस चैनल में भी कितने सारे टॉपिक्स मुझे शो हो रहे हैं और यहाँ से आप टॉपिक्स ले सकते हैं, इस तरीके से सेलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद इसी टॉपिक पर आपको वीडियो बनाना है। तो फ्रेंड्स अब तो मैंने आपको ये बता दिया है कि सर्चेबल टॉपिक क्या है, ऑडियंस की इंटरेस्ट के हिसाब से आपको यहाँ से टॉपिक्स लेने हैं, फिर वीडियो बनाने हैं। लेकिन सिर्फ एक दिन या फिर दो दिन, एक हफ्ता, दस दिन, इतने दिन तक वीडियो डालने के बाद अगर आप सोचेंगे कि बस वीडियो एकदम वायरल हो जाएगी, तो भाई ऐसा नहीं है। रिज़ल्ट आपको ज़रूर देखने के लिए मिलेगा, लेकिन कम से कम एक महीने तक आपको इन टॉपिक्स पर वीडियो बनाना है डेडिकेशन के साथ। आपके चैनल की ग्रोथ ज़रूर होगी। और अगर आपके चैनल की रीच बिल्कुल डाउन हो चुकी है, यूट्यूब ने इम्प्रेशन भेजना ही बंद कर दिया है, फिर भी आपको रिजल्ट देखने के लिए 100% मिलेगा। जिन चीज़ों को मैंने बताया है उन सभी चीज़ों पे आप काम करेंगे तब। तो फ्रेंड्स उम्मीद करती हूँ आज ये वीडियो आपके लिए अच्छी और हेल्पफुल रही है। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स मिलती हूँ फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।